The intelligent investor, लेखक Benjamin graham, भाग दो, अध्याय दो, investor और इन्फ्लेशन। अमेरिकी मज़बूत हो रहे हैं। 20 साल पहले 10 डॉलर में खरीदे गए किराने का सामान उठाने के लिए दो लोगों को लगना पड़ता था, लेकिन आजकल केवल 10 डॉलर में इतना ही सामान आता है कि एक पाँच वर्षीय बच्चा भी उसे उठा सकता है। हेनी यंगमैन। मुद्रास्फीति की दर, इसकी कौन परवाह करता है? उन्नीस सौ सतानवे से 2002 के बीच वस्तुओं और सेवाओं की लागत में औसत वृद्धि 2.2 प्रतिशत से कम थी और अर्थशास्त्रियों का मानना है कि यहाँ तक कि लॉकडाउन दर भी अधिक हो सकती है। उदाहरण के लिए, कंप्यूटर और घरेलू इलेक्ट्रॉनिक्स की कीमतें कम हो गई, वह इन वस्तुओं की गुणवत्ता बढ़ गई, जिसका अर्थ है कीमतें कम हो गई, वह इन वस्तुओं की गुणवत्ता बढ़ गई, जिसका अर्थ है कि उपभोक्ताओं को उनके पैसे का बेहतर मूल्य मिल रहा है। हाल के वर्षों में संयुक्त राज्य अमेरिका में मुद्रास्फीति की वास्तविक दर सालाना लगभग एक प्रतिशत चल रही है। इसको पंडितों ने घोषणा की कि मुद्रास्फीति मृत प्राय हो गई है। पैसे का भ्रम। मुद्रास्फीति के महत्व को नजरअंदाज करने का एक अन्य कारण है, जिसे मनोवैज्ञानिक पैसे का भ्रम कहते हैं। यदि आपको एक वर्ष में दो प्रतिशत की वृद्धि होती है और मुद्रास्फीति चार प्रतिशत पर चल रही है, तब आप लगभग दो प्रतिशत पे कट पाते हैं। उस समय आप निश्चित रूप से बेहतर महसूस करेंगे जब मुद्रास्फीति शून्य होने पर एक वर्ष के दौरान ज़ीरो प्रतिशत वेतन कटौती होती है। फिर भी आपके वेतन में दोनों बदलाव आपको वस्तुतः समान स्थिति में छोड़ देते हैं, जब तक नाम मात्र या पूर्ण परिवर्तन सकारात्मक होता है। हम इसे एक अच्छी चीज़ के रूप में देखते हैं, भले ही मुद्रास्फीति के बाद परिणाम नकारात्मक हों। और आपके वेतन में कोई भी बदलाव पूरी तरह से अर्थव्यवस्था में कीमतों के सामान्यीकृत परिवर्तन की तुलना में अधिक ज्वलंत और विशिष्ट हैं। इसी तरह निवेशकों को 1980 में बैंक प्रमाण पत्र पर 11 प्रतिशत कमाने से प्रसन्नता हुई और वे उस समय बहुत निराश हुए जब 2003 में दो प्रतिशत कमाई कर रहे थे। भले ही वे मुद्रास्फीति के बाद पैसे न बचा पाए हों। हमारे द्वारा अर्जित मामूली दर बैंक के विज्ञापनों में दिखती है और इसकी खिड़की से पोस्ट की जाती है, जहाँ हमें बड़े अंक अच्छा महसूस करवाते हैं, लेकिन मुद्रास्फीति उन बड़े अंकों को गुप्त रूप से खाती रहती है। विज्ञापन के बजाय बजाय मुद्रास्फीति हमारी संपत्ति ले जाती है। यही कारण है कि मुद्रास्फीति को नजरअंदाज करना इतना आसान नहीं है। आपके निवेश की सफलता को मापने के लिए इतना महत्वपूर्ण यह है कि आप क्या करते हैं।
न कि आप मुद्रास्फीति के बाद कितना बचाते हैं। मूल रूप बुद्धिमान निवेशक को हमेशा अप्रत्याशित और कम अनुमानित होने के खिलाफ सावधान रहना चाहिए। यह विश्वास करने के तीन अच्छे कारण हैं कि मुद्रास्फीति अभी निष्प्राण नहीं हुई है। पहला, 1973 से उन्नीस के समय में संयुक्त राज्य अमेरिका इतिहास में मुद्रास्फीति के सबसे दर्दनाक विस्फोटों में से एक में से गुजरा है। इसे उपभोक्ता मूल्य सूचकांक द्वारा मापा गया है कि इस अवधि के दौरान कीमतें दुगनी से अधिक हो गई, जो लगभग 9 प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ रही है। अकेले उन्नीस में मुद्रास्फीति 13.3 प्रतिशत पर बढ़ी, जिसको अर्थव्यवस्था के पैरालाइज के रूप में जाना जाता है, जिसने कईयों को यह पूछने के लिए प्रेरित किया कि अमेरिका वैश्विक बाज़ार में प्रतिस्पर्धा कर भी सकता है या नहीं। 1973 की शुरुआत में 100 डॉलर की कीमत वाले सामान और सेवाओं की कीमत उन्नीस के अंत तक 230 डॉलर हो गई थी, जो डॉलर के मूल्य को 45 सेंट से कम कर देती है। जो भी इसका प्रयोग करता है, वह धन के इस विनाश पर उपहास करेगा। जो समझदार नहीं है, वह जोखिम के खिलाफ सुरक्षा में असफल हो सकता है और इसे दोहरा सकता है। दूसरा 1960 से दुनिया के बाज़ार उन्मुख देशों में उनहत्तर प्रतिशत ने कम से कम एक वर्ष में 25 प्रतिशत या उससे अधिक मुद्रास्फीति की वार्षिक दर का सामना किया है। औसतन उन मुद्रास्फीति अवधि ने निवेशक की क्रय शक्ति का तिरपन प्रतिशत नष्ट कर दिया। हम उम्मीद करते हैं कि अमेरिका इस तरह की आपदा से मुक्त है, लेकिन हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि यह यहाँ कभी नहीं हो सकता है। तीसरा, बढ़ती कीमतों में अंकल सैम ने मुद्रास्फीति से सस्ता डॉलर के साथ अपने कर्ज का भुगतान करने की अनुमति दी। मुद्रास्फीति को पूरी तरह से खत्म करना उस किसी भी सरकार के आर्थिक स्वहित के खिलाफ है जो नियमित रूप से धन उधार लेती है। आधा बचाव। बुद्धिमान निवेशक मुद्रास्फीति के खिलाफ सुरक्षा के लिए क्या कर सकता है? मानक जवाब, स्टॉक खरीदना है। लेकिन सामान्य उत्तरों के रूप में अक्सर यह पूरी तरह से सच नहीं है। जब उपभोक्ता वस्तुओं और सेवाओं की कीमतें गिर गई, स्टॉक रिटर्न भयानक थे। बाज़ार के मूल्य के 43 प्रतिशत तक खोने के साथ साथ मुद्रास्फीति 6 प्रतिशत हो गई और स्टॉक भी डूब गया। स्टॉक market ने 14 वर्षों में से आठ में पैसा खो दिया, जिसमें मुद्रास्फीति 6 प्रतिशत से अधिक हो गई। उन 14 वर्षों के लिए औसत रिटर्न 2.6 प्रतिशत था।
हालाँकि, हल्की मुद्रास्फीति कंपनियाँ ग्राहकों को अपनी कच्ची, ग्राहकों को अपनी कच्ची सामग्री की बढ़ी हुई लागत को पारित करने की अनुमति देती है, लेकिन उच्च मुद्रास्फीति के कारण ग्राहकों को अपनी खरीद और अर्थव्यवस्था में निराशाजनक गतिविधि को कम करने के लिए मजबूर किया जाता है। ऐतिहासिक सबूत स्पष्ट हैं। 1926 में सटीक स्टॉक market डेटा के आगमन के बाद चौसठ पाँच वर्ष की अवधि रही है। उन चौसठ पाँच वर्ष की अवधि में से पचास में share मुद्रास्फीति से आगे निकल गए। यह प्रभावशाली है, लेकिन अपूर्ण है। इसका मतलब है कि share मुद्रास्फीति के साथ समय के एक पाँचवें हिस्से में बने रहने में नाकाम रहे। रेस्क्यू के लिए दो सटीक शब्द। सौभाग्य से आप शहरों से बाहर शाखाओं द्वारा मुद्रास्फीति के खिलाफ अपने बचाव को मज़बूत कर सकते हैं। क्योंकि graham ने आखिरी बार लिखा था, दो मुद्रास्फीति सेनानी निवेशकों ये व्यापक रूप से उपलब्ध हो गए हैं। आर ई I T S और T I P S. R E I T S, real estate investment trust या आर ई I T, जिसका उच्चारण है रिट्स। ये वे कंपनियाँ हैं जो कमर्शियल और आवासीय संपत्तियों से किराया कमाती है और उन्हें एकत्रित करती है। दस real estate mutual fund bundle में आर ई I T मुद्रास्फीति का मुकाबला करने का एक अच्छा काम करते हैं। सबसे अच्छा विकल्प Vanguard R E I T index fund है। अन्य अपेक्षाकृत कम लागत वाले विकल्पों में Cohen and Steers realty share, Columbia real estate equity fund और Fidelity real estate investment fund शामिल हैं, जबकि आर ई I T fund की एक सटीक मुद्रास्फीति लड़ाकू होने की संभावना नहीं है। इसके अपने समग्र रिटर्न में बाधा डाले बिना क्रय शक्ति के क्षरण के खिलाफ रक्षा के लिए के लिए लंबे समय तक इसे आपको कुछ देना चाहिए। T I P S, treasury inflation protected securities या टी I P S US सरकार के बॉन्ड हैं, जिन्हें पहली बार उन्नीस सौ सत्तानवे में जारी किया गया था, जो मुद्रास्फीति बढ़ने पर स्वचालित रूप से मूल्य में बढ़ जाती है। चूँकि संयुक्त राज्य अमेरिका का पूर्ण विश्वास और क्रेडिट उनके पीछे खड़ा है, इसलिए सभी ट्रेजरी बॉन्ड डिफॉल्ट या ब्याज के गैर भुगतान के जोखिम से सुरक्षित है। लेकिन टीआईपीएस यह भी गारंटी देता है कि आपके निवेश का मूल्य मुद्रास्फीति से खत्म नहीं होगा। एक आसान पैकेज में आप वित्तीय नुकसान और क्रय शक्ति के नुकसान के खिलाफ खुद को बीमित करते हैं। जब मुद्रास्फीति के गर्म होने के कारण आपके टीआईपीएस बॉन्ड का मूल्य बढ़ता है, आंतरिक राजस्व सेवा मानती है कि कर योग्य आय के रूप में में वृद्धि, भले ही यह पूरी तरह से एक पेपर लाभ है, जब तक कि आप अपने नए उच्च मूल्य पर बॉन्ड नहीं बेचते।
बुद्धिमान निवेशक, वित्तीय विश्लेषक मार्क्स वेबर के बुद्धिमान शब्दों को याद रखें। एक सवाल यह है कि नौकरशाह से कभी न पूछें, क्यों? इस बेहद उत्तेजित कर जटिलता के कारण टीआईपीएस एक आईआरए जैसा कर स्थगित सेवानिवृत्त खाते के लिए सबसे उपयुक्त है। 401 के जहाँ वे आपकी कर योग्य आय को जैक नहीं करेंगे। आप सीधे यूएस सरकार से टीआईपीएस खरीद सकते हैं या कम लागत वाले mutualfund जैसे वेनगार्ड मुद्रास्फीति संरक्षित प्रतिभूतियाँ या फिडेलिटी मुद्रास्फीति संरक्षित बॉन्ड फंड या तो सीधे या किसी फंड के माध्यम से टीआईपीएस अनुपात के लिए आदर्श विकल्प है। आपकी सेवानिवृत्ति निधि का आप अन्यथा नगद में रहेंगे। टीआईपीएस कम रन में अस्थिर हो सकता है, लेकिन वे स्थायी, आजीवन होल्डिंग के रूप में सर्वश्रेष्ठ काम करते हैं। ज़्यादातर निवेशकों के लिए आपकी सेवानिवृत्ति संपत्तियों में से कम से कम 10 प्रतिशत टीआईपीएस को आवंटित करना आपके पैसे का एक हिस्सा पूरी तरह से सुरक्षित रखने और मुद्रास्फीति के लंबे, अदृश्य पंजे की पहुँच से परे एक बुद्धिमान तरीका है। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो।